गुड मॉर्निंग बच्चों। G D M B B secondary school के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। I hope आप सब अच्छे होंगे। हम आज सामाजिक और राजनीतिक जीवन कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक से थर्ड लेसन हमें संसद क्यों चाहिए, ये हम कर रहे थे और उसको कंटिन्यू रखते हुए हम अब आगे करते हैं। हम पढ़ रहे थे हमें संसद क्यों चाहिए, और हम भारतीयों को इस बात का गर्व है कि हम लोकतंत्र की व्यवस्था का हिस्सा है और इस अध्याय में हम निर्णय प्रक्रिया, सहभागिता और लोकतंत्र सरकार के लिए नागरिकों की सहयोग के महत्व जैसे विचारों को आपसी संबंधों को समझने की कोशिश करेंगे। ये लेसन हमने पढ़ लिया था, हमें संसद क्यों चाहिए। फिर इसके बाद में हमने अगला पॉइंट पढ़ा था कि लोगों को फैसला क्यों लेना चाहिए। जब हमारा भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ था तो इस समय आज़ादी के समय पूरे देश में क्या हुई थी, जनता जो थी वो उन्होंने एक लंबा और मुश्किल संघर्ष चलाया था और इस संघर्ष से समाज के बहुत सारे तबकों की हिस्सेदारी थी। ये सारी चीज़ें हमने समझ ली थी क्लास के अंदर। अब आगे देखो, हमने उसके बाद में देखा था लोग और उनके प्रतिनिधि, यानी कैसे लोग होते हैं और वो अपना कैसे किस प्रकार से प्रतिनिधि चुनते हैं और उस प्रतिनिधि को क्या कहते हैं, विधायक कहा जाता है। और वो विधानसभा में जाके हमारा जो बात है, हमारी जो निर्वाचन क्षेत्र है उसका प्रतिनिधित्व करता है। और हमने लोकसभा के बारे में पढ़ा, राज्यसभा के बारे में पढ़ा, उसमें संसद जो चुना जाता है वो हमारी बात ऊपर केंद्र के अंदर रखता है। अब आगे देखो, अब हम आगे करेंगे कि संसद की भूमिका क्या थी और क्या रहती है। तो देखो बच्चों, ये जो चित्र दिया हुआ है ये हमारी संसद का है और इस संसद के दो भाग होते हैं, एक होता है लोकसभा और दूसरा होता है राज्यसभा। ठीक है, जो राज्यसभा होता है उसके अंदर 245 सदस्य होते हैं और उसका सभापति उपराष्ट्रपति होता है। और जो लोकसभा होती है उसके कुल सदस्यों की सदस्य संख्या 545 होती है और इसकी अध्यक्षता कौन करता है, लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो करता है। अब देखो संसद की क्या भूमिका होती है, तो देखो आज़ादी के बाद गठित की गई भारतीय संसद लोकतंत्र के सिद्धांत भारतीय जनता की आस्था का प्रतीक है। ये सिद्धांत है निर्णय प्रक्रिया में जनता की हिस्सेदारी और सहमति पर आधारित शासन होता है। व्यवस्था में संसद के पास महत्वपूर्ण शक्तियां हैं क्योंकि यह जनता है जनता के प्रतिनिधित्व करती है। लोकसभा के लिए भी उसी तरह चुनाव होते हैं जिस तरह राज्य विधानसभा के लिए चुनाव होते हैं। यानी हमारी जो विधानसभा है उसके जिस हिसाब से चुनाव होते हैं उसी अनुसार लोकसभा और राज्यसभा के चुनाव होते हैं। आमतौर पर लोकसभा के हर पाँच साल में चुनाव कराए जाते हैं, विधानसभा के भी पाँच साल में करवाए जाते हैं और लोकसभा के भी कितने समय में करवाए जाते हैं? पाँच साल में करवाए जाते हैं। जैसा कि प्रश्न संख्या इकतालीस पर दिए गए नक्शे में दिखाया गया है, देश को बहुत सारे निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है। यानी हमारा देश है उसको अलग अलग भागों में बांट दिया गया है जिससे चुनाव कराने में सुविधा हो सके। प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र से एक व्यक्ति को संसद में भेजा जाता है। चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार आमतौर पर विभिन्न राजनीतिक दलों के सदस्य होते हैं। यानी जो चुनाव लड़ते हैं वो एक ही पार्टी के व्यक्ति नहीं होते हैं, अलग-अलग पार्टियों के व्यक्ति होते हैं, उसके सदस्य होते। ये देखो, ये नीचे जो तालिका दी गई है इसके माध्यम से हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाता है कि कौन-कौन सी हमारे भारत के अंदर पार्टियाँ हैं और उनमें से कौन-कौन से राजनीतिक दल हैं और राष्ट्रीय दल कौन से हैं, राजनीतिक दल कौन से हैं, क्षेत्रीय वन कौन से हैं। इस तरह से कुल टोटल कितने हैं, पाँच सौ तैंतालीस कुल टोटल क्या है, कुल योग है किसका, राजनीतिक दलों का। और इनमें कौन-कौन सी पार्टी के कितने कितने सदस्य हैं ये सारी इस सारणी में दी हुई है और ये सारणी आप लोग अपनी कॉपी के अंदर उतारोगे, ठीक है। अब आगे देखो, चुने जाने के बाद ये उम्मीदवार संसद सदस्य या सांसद कहलाते हैं, यानी एमपी कहलाते हैं। यानी जब वो सांसद के अंदर चुनकर व्यक्ति जाता है तो उस सदस्य को क्या कहा जाता है, या तो सांसद कहा जाता है या एमपी कहा जाता है। मैंने क्लास में बताया था कि हमारा एमपी या हमारा सांसद कौन है, श्री अर्जुन मेघवाल जी हमारे अभी फिलहाल क्या है, वर्तमान में सांसद हैं। इन सांसदों को मिलाकर संसद बनती है और संसद के चुनाव हो जाने के बाद संसद को निम्नलिखित काम करने होते हैं। यानी संसद बनने के बाद में हमारे भारत के लिए ऐसे बहुत सारे कार्य इनको करने होते हैं। राष्ट्रीय सरकार का चुनाव करना, यानी इसके बाद में जब संसद बन जाती है तो उसके बाद में राष्ट्रीय जो सरकार हमारी है उसका चुनाव होता है। भारतीय संसद में राष्ट्रपति और दो सदन होते हैं। यानी हमारी जो भारतीय संसद है उसमें एक राष्ट्रपति होता है और दो क्या होते हैं, सदन होते हैं। कौन-कौन से, राज्यसभा और लोकसभा। लोकसभा चुनाव के बाद सांसदों की एक सूची बनाई जाती है।
हमारे संसद में कितने सदन हैं? दो सदन। एक राष्ट्रपति होता है और दो सदन कौन से हो गए? राज्यसभा और लोकसभा हो गए। लोकसभा चुनाव के बाद सांसदों की एक सूची बनाई जाती है। इससे पता चलता है कि किस राजनीतिक दल के कितने सांसद हैं। यदि कोई राजनीतिक दल सरकार बनाना चाहता है तो उसे निर्वाचित सांसदों में बहुमत प्राप्त होना चाहिए। यानी कोई भी राजनीतिक दल है वो अपनी सरकार बनाता है तो उसके जो सांसदों की संख्या है उसमें क्या होना चाहिए? बहुमत होना चाहिए। लोकसभा में कुल पाँच सौ तैंतालीस निर्वाचित सदस्य हैं, ठीक है। जो लोकसभा है उसमें कितने सदस्य हैं? पाँच सौ तैंतालीस निर्वाचित। निर्वाचित यानी हम जिसको चुन के भेजते हैं वोट के द्वारा। दो मनोनीत सदस्य यानी दो लोग सरकार बुलाती है, मनोनीत करती है। इसलिए बहुमत हासिल करने के लिए लोकसभा में किसी भी दल के पास कम से कम दो सौ बहत्तर सदस्य होने चाहिए। यानी दो सौ पाँच सौ तैंतालीस कुल सदस्य हैं और अगर किसी सरकार, किसी पार्टी को सरकार बनानी है तो उस समय उसके कितने सदस्य होंगे? दो सौ बहत्तर सदस्य होंगे। संसद के बहुमत प्राप्त करने वाले दल या गठबंधन का विरोध करने वाले सभी राजनीतिक दल विपक्षी दल कहलाते हैं। यानी जो दल, पार्टी जो सरकार की बन रही है, जिसकी सरकार बन रही है, उसका जो दल विरोध करता है वो सभी दल क्या कहलाते हैं? विपक्षी दल कहलाते हैं। कार्यपालिका का चुनाव करना लोकसभा का एक महत्वपूर्ण काम होता है। जैसा कि आपने पहले अध्याय में पढ़ा था, कार्यपालिका ऐसे लोगों का समूह होती है जो संसद द्वारा बनाए गए कानूनों को लागू करने के लिए मिलकर काम करते हैं। यानी कार्यपालिका का चुनाव कौन करता है? लोकसभा करती है। और जो लोगों का समूह होता है वो संसद द्वारा जो कानून बनाया जाता है उसका मिलकर कार्य करते हैं। जब हम सरकार शब्द का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे जहन में अक्सर यही कार्यपालिका होती है। भारत का प्रधानमंत्री लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया होता है। यानी भारत का जो प्रधानमंत्री है वो क्या होता है? लोकसभा का सत्ताधारी। हमारे भारत के प्रधानमंत्री कौन है? श्री नरेंद्र मोदी। और वो कौन सी पार्टी के सत्ताधारी हैं? बीजेपी के सत्ताधारी हैं। प्रधानमंत्री अपने दल के सांसदों में से मंत्रियों का चुनाव करता है, जो प्रधानमंत्री के साथ मिलकर फैसला लागू करता है। ये मंत्री स्वास्थ्य, शिक्षा, वित्त इत्यादि विभिन्न सरकारी कार्यों का जिम्मा संभालते हैं। यानी प्रधानमंत्री अपनी सरकार बनाता है और वो फिर अपने अलग अलग डिपार्टमेंट के अलग अलग मंत्री बनाता है और जो मंत्री बनते हैं वो अपने अपने क्षेत्र में कार्य करते हैं। जैसे उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री बनाया तो वो सारे भारत की जो स्वास्थ्य सेवाएँ हैं उनके बारे में ध्यान करेगा। शिक्षा मंत्री बनाया गया है, वो शिक्षा में जो भी दिक्कतें हैं, क्या नए नियम लागू करने हैं, वो सारी चीज़ें देखेगा। वित्त वित्त क्या होता है? जो पैसे के होता है, व्यापार जो होता है, वो सारे मामले वित्त मंत्री देखेगा। अब आगे देखो, हाल के सालों में काफ़ी बार किसी एक राजनीतिक दल बहुमत नहीं मिल पाया और जो सरकार बनाने के लिए एक एकदम ज़रूरी है, ऐसी सूरत में कई राजनीतिक दल मिलकर एक गठबंधन सरकार बना लेते हैं। यानी अभी कुछ समय से ऐसा चल रहा है कि किसी एक पार्टी को बहुमत नहीं मिल रहा है और कई सरकारें मिलके कई पार्टियाँ मिलके सरकार बना रही है और उसको क्या कहते हैं, गठबंधन सरकार कहते हैं और साझा मुद्दों पर काम करते हैं। अब ये देखो, केंद्रीय सचिवालय की दो मुख्य इमारतें हैं। ये केंद्र सचिवालय की क्या है, दो मुख्य इमारतें हैं। इनमें एक का नाम साउथ ब्लॉक और दूसरे का नाम नॉर्थ ब्लॉक है। साउथ और नॉर्थ यानी साउथ यानी दक्षिण दिशा में और नॉर्थ उत्तर दिशा में है। इनका निर्माण 1930 के दशक में किया गया था। बाईं और साउथ ब्लॉक का चित्र है जिसमें बाईं ओर किसका है, साउथ ब्लॉक का, और पर जिसमें प्रधानमंत्री कार्यालय, रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय के दफ्तर है। यानी जो साउथ ब्लॉक है उसके अंदर प्रधानमंत्री का कार्यालय है यानी ऑफिस है, रक्षा मंत्रालय का ऑफिस है और विदेश मंत्रालय का भी क्या है, ऑफिस है। दाईं ओर नॉर्थ ब्लॉक है जहां वित्त मंत्रालय और गृह मंत्रालय स्थित है। केंद्र सरकार के अन्य मंत्रालय नई दिल्ली के विभिन्न इमारतों में स्थित है। ठीक है, ये समझ में आ गया। ये चित्र हमें क्यों दिखाए गए हैं, क्योंकि इनमें प्रधानमंत्री का कार्यालय, रक्षा मंत्रालय और विदेश मंत्रालय है और दूसरी बिल्डिंग है उसमें गृह मंत्रालय और वित्त मंत्रालय है, इसलिए हमें इन दोनों बिल्डिंगों का चित्र दिखाया गया है। अब देखो, राज्यसभा मुख्य रूप से देश के राज्यों के प्रतिनिधि के रूप में काम करती है। यानी हमारी जो राज्यसभा है उसका मुख्य रूप देश के राज्यों के प्रतिनिधि के प्रतिनिधि के रूप में काम करती है। यानी राज्य, जैसे हमारा राजस्थान क्या है, एक राज्य है, और हमारे जो प्रतिनिधि राज्यसभा में चुन के जाते हैं वो किसके लिए काम करते हैं, हमारी राज्य, हमारे राज्य के लिए काम करते हैं।
राज्यसभा की कोई कानून बनाने का प्रस्ताव पेश कर सकती है। किसी विधेयक को कानून के रूप में लागू करने के लिए ये ज़रूरी है कि उसे राज्यसभा की भी मंजूरी मिल चुकी है। इस प्रकार राज्यसभा की भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संसद का यह सदन लोकसभा द्वारा पारित किए गए कानून की समीक्षा करता है और अगर ज़रूरत हुई तो उसमें संशोधन करता है। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव विभिन्न राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं और राज्यसभा के 233 निर्वाचित सदस्य होते हैं और 12 सदस्य राष्ट्रपति की ओर से मनोनीत किए जाते हैं। यानी हमारी राज्यसभा के अंदर 233 तो निर्वाचित सदस्य होंगे और 12 क्या हो गए, राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए गए, यानी बुला के उनको सदस्य बनाया जाता। अब आगे देखो, सरकार को नियंत्रित करना, मार्गदर्शन देना और जानकारी देना। यानी सरकार क्या हो सकती है, नियंत्रित। यानी अगर सरकार।